साउथ इंडिया की फेवरेट डिश का नाम है डोसा। ये सबका ही, साउथ इंडिया का नहीं, सबका ही फेवरेट है, क्योंकि इस, ये तो एक तो ईज़िली डाइजेस्ट हो जाता है और खाने में भी बहुत लाइट है। जब भी, लेकिन कई बार हम कोशिश करते हैं बनाने की, उसको एक तो एक दिन पहले तैयारी करनी पड़ती है, फिर कई बार हमसे प्रॉपर ये बैटर नहीं बनता तो डोसा भी हमारा नहीं बनता। मेरी जो आज की रेसिपी है वो है डोसा प्रीमिक्स। चलिए देखते हैं कि इसको कैसे बनाया जाता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं Santosh, welcome to my channel delicious pakwaan. Dosa premix बनाने के लिए यहाँ पर मैंने टावल में एक टावल लिया और उसमें एक चावल की बोल ली है और उसको अच्छे से कपड़े के साथ मैं साफ़ कर लूँगी। यहाँ पर मैं चावल धोऊंगी नहीं क्योंकि उसमें पानी आ जाएगा। तो उसके बाद मैंने धुली माँ जो लिए धुले लिए उड़द की दाल है, उसको भी मैं धुले उड़द है उसको भी साफ़ कर लूँगी अच्छे से और उसको भी फिर मैं कढ़ाई में एक पैन में, कढ़ाई पैन में डाल लूँगी और कपड़े के साथ अच्छे साफ़ कर लूँगी, क्योंकि इन दालों को हमने जो ड्राई पाउडर बनाना है तो उसके लिए मैं ये जो पानी के साथ दाल दाल और चावल नहीं धोऊंगी। और मैंने इक्वल पोर्शन लिया दाल और चावल का। उसके बाद यहाँ पे मैंने अब गैस फ्लेम ऑन की है और उसको अच्छे से सौटे करेंगे, रोस्ट करेंगे इसको हम तीन से चार मिनट तक। फिर मैंने दो टेबल स्पून यहाँ पे लिए चना दाल और उसके बाद मैंने हाफ बॉल ली है यहाँ पे poha. ये पोहे के साथ हम हम इसको रोस्ट करेंगे और सौटे करते जाएंगे इसको, थोड़ा बहुत ज़्यादा नहीं हमने भूनना। अब मैंने एक टेबल स्पून लिया methi dana. हमने ये ये जो हमारा इक्वल क्वांटिटी है, पोर्शन है, इसके साथ हमारा जो पो, poha बैटर है बनके ड्राई मिक्स पाउडर बहुत अच्छा तैयार होता है। अब ये मैंने गैस फ्लेम ऑफ कर दी है। अब इसको ठंडा होने के बाद जो हमारा ये रोस्ट किया हुआ मिक्सचर है तो उसको मैं मिक्सचर जार में डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी, उसका पाउडर बना लूँगी। जो हमने रोस्ट किया था सारा मिक्सचर हमने ये ग्राइंड कर लिया है और देखो कितना अच्छा फाइन पाउडर बनकर तैयार हो चुका है। अब मैंने एक टीस्पून लिया यहाँ पे बेकिंग सोडा और एक टेबल स्पून लिया यहाँ पर पिंक सॉल्ट। अब इसको मैं जो हमारे डो, डोसा प्रीमिक्स बनाया तो उसमें अच्छे से मिक्स कर दूंगी। और ये देखो जिसको जिस शिकायत रहती है कि हमसे डोसा अच्छा नहीं बनता है, उसके लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है। अब ठंडा होने के बाद ये डोसा प्रीमिक्स हम किसी भी जार में स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी डोसा खाने का मन हो तो आप इसको ईज़िली यूज़ कर सकते हैं और ये कम से कम छः महीने तक भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब मैं कुछ डोसा प्रीमिक्स लूँगी एक बॉल में और उसमें दही ऐड करूँगी। ये फ्रेश दही है और इसको अच्छे से दही को प्रीमिक्स में ऐड कर दूँगी, मिक्स कर दूँगी। दही मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए हम विस्कर के साथ इसको अच्छे से विस्क करेंगे। जिनको शिकायत रहती है कि हमसे डोसा बैटर अच्छा नहीं बनता, आप इस dosa premix recipe को ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा डोसा बनकर तैयार होता है। जब भी आपको ज़रूरत पड़े आप थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाना, एकदम से पानी ऐड नहीं करना, क्योंकि थोड़ा-थोड़ा पानी करते हुए हमने एक स्मूथ कंसिस्टेंसी बनानी है ताकि हमारा जो डोसा है अच्छा बनकर तैयार हो जाए। हम इसको विस्कर के साथ अच्छे से विस्क कर लेंगे ताकि एक स्मूथ बैटर हमारा बनकर तैयार हो जाए। ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और मेरा चैनल लाइक करना। और जितना अब मैं हमारा जो स्मूथ बैटर बन गया, लिड के साथ ढक के इसको कम से कम आधे घंटे के लिए बैटर को रख दूंगी। तकरीबन आधा घंटा हो चुका है हमारा डोसा प्रीमिक्स बैटर को। अब मैंने एक तवा, नॉन स्टिक तवा लिया, उसको अच्छे से गर्म किया और उसके ऊपर जो बैटर है हम ऐसे किसी भी कड़छी या चम्मच के साथ ऐसे हम डोसा बैटर फैला देंगे, स्मूथली फैलाएंगे इसको। और ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। और जिसको भी ये, ये डोसा बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होने वाला है। आप जब भी कोई नया किसी को डोसा, जो हमें प्री मिक्स वाला डोसा है, जब भी चाहे मन चाहे तो आप ऐसे डोसा तैयार कर सकते हैं। मेरी जो इडली और इसके साथ आप नारियल की चटनी के साथ, सांभर के साथ इसको खा सकते हैं। क्यों नारियल की चटनी और या सांभर की रेसिपी किसी को चाहिए तो आप मेरी पिछली रेसिपी देख सकते हैं या मेरे को कमेंट करके बताना तो मैं रेसिपी शेयर कर दूंगी। ये देखो हम इसी तरह जितना भी डोसे जितना भी चाहिए हम इसको ऐसे ही बना लेंगे। ये देखो कितना अच्छा डोसा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। जिस, जिसको भी डोसे बनाने में कोई प्रॉब्लम आती है तो अगर आप इस रेसिपी को ट्राई करोगे तो आज के बाद आपको डोसे की कोई शिकायत नहीं रहेगी। आप और जब भी मन करे हमें एक दिन पहले तैयारी नहीं करनी पड़ेगी। और इस तरह से इस रेसिपी को आप डोसा प्रीमिक्स को जब भी मन करे आप जितना भी जितना मर्जी डोसे तैयार कर सकते हैं। और इस सिर्फ आपको दही में ऐड करना, ये हमारा डोसा बैटर एक बार प्रीमिक्स बना के रख सकते हैं और इसको कम से कम हम छः महीने तक भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखो हमारे डोसे कितने अच्छे बनकर तैयार हो रहे हैं। आप मेरा चैनल लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर करना।